देखिए सिंथेटिक रबर की जो दूसरी एग्जाम्पल है वो है Buna N Rubber, ठीक है। Buna N Rubber इसलिए हम कहते हैं, यहाँ जो एन लगा हुआ है वो इसलिए लगा हुआ है क्योंकि इसमें एक्राइलोनाइट्राइल का इस्तेमाल करते हैं, नाइट्राइल इसमें इस्तेमाल किया जाता है, इसीलिए यहाँ जो है एन का इस्तेमाल किया गया है। और बूना क्यों लगाया गया है? क्योंकि इसमें ब्यूटाडाइन मौजूद होता है। तो वन थ्री ब्यूटाडाइन और एक्राइलोनाइट्राइल का इस्तेमाल करके हम Buna N को तैयार करते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जब एक्राइलोनाइट्राइल और वन थ्री ब्यूटाडाइन का जब पॉलीमराइजेशन किया जाता है तो पॉलीमराइजेशन के नतीजे में जो पॉलीमर तैयार होता है उसी पॉलीमर को हम Buna N Rubber कहते हैं, ठीक है। अब इसमें दो मोनोमर मौजूद है और दोनों मोनोमर कैसे हैं? मुख्तलिफ है, दोनों मोनोमर डिफरेंट है, ठीक है। एक वन थ्री ब्यूटाडाइन है और दूसरा एक्राइलोनाइट्राइल है, ठीक है। इसीलिए ये पॉलीमर भी कैसा पॉलीमर हुआ? कोपॉलीमर हुआ, ठीक है। तो Buna N कोपॉलीमर है जो तैयार किया जाता है एक्राइलोनाइट्राइल और वन थ्री ब्यूटाडाइन से, ठीक है। अब अगर आप इसकी सिंथेसिस को देखोगे तो वन थ्री ब्यूटाडाइन का फॉर्मूला क्या है, ठीक है। वन थ्री ब्यूटाडाइन का फॉर्मूला हमको मालूम हो चुका है। अब यह है C H two double bond C H single bond C H double bond C H two, ठीक है। ये वन थ्री ब्यूटाडाइन है। और एक्राइलोनाइट्राइल का फार्मूला बहुत आसान है। देखिए ये जो विनाइल कैटेगरी वाले हैं, ये इसको मैंने आपको पहले बताया हूँ, जो मैंने इससे पहले जब आपको एडिशन पॉलीमराइजेशन बताया था तो वहाँ बताया था कि विनाइल कैटेगरी वाले कौन-कौन होते हैं। वहाँ आपको ये जो, जितने भी हैं, जैसे स्टाइरीन हो गया, इसी तरह से इथीन हो गया, एक्राइलोनाइट्राइल हो गया, ये बताया था, इन तमाम की स्ट्रक्चर बताया था, है ना। तो ये बहुत आसान है इसका स्ट्रक्चर। जो एक्राइलोनाइट्राइल, इसका फार्मूला क्या है? C H two double bond C H और यहाँ होता है नाइट्राइल यानी सी एन को, ठीक है। तो ये हो गया आपका वन थ्री ब्यूटाडाइन और ये हो गया आपका एक्राइलोनाइट्राइल, ठीक है, वन थ्री ब्यूटाडाइन और एक्राइलोनाइट्राइल। अब जब इनका पॉलीमराइजेशन करेगा, पॉलीमराइजेशन करेंगे तो सिंपल सी बात है, ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इस्तेमाल होगा और ये भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इस्तेमाल होगा, ठीक है। जब दोनों की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होगी, हज़ारों की तादाद में एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। तो जब वन थ्री ब्यूटाडाइन का पॉलीमराइजेशन करते हैं एक्राइलोनाइट्राइल के साथ, जो तो जो पॉलीमर हमारा जो तैयार होगा वो पॉलीमर, चूँकि अगर आपके पास स्पेस ज़्यादा है, आप स्ट्रेट लाइन में एकदम एक ही लाइन में आप लिख सकते हैं, तो एक ही लाइन में लिखें, क्योंकि मेरे पास आ, थोड़ी कमी है, जगह की कमी है, इसलिए मैं उसको नीचे लिख रहा हूँ, ठीक है। अब पॉलीमराइजेशन के नतीजे में इसके जो तैयार होगा, जो पॉलीमर तैयार होगा, उसका फॉर्मूला क्या होगा? सिंपल है, आप क्या करेंगे, इस तरह से बनाओगे, यहाँ सी एच टू है आपके पास, फिर डबल बॉन्ड है तो वहाँ सिंगल बॉन्ड, फिर सी एच, फिर यहाँ सिंगल बॉन्ड है तो यहाँ डबल बॉन्ड, फिर सी एच, फिर डबल बॉन्ड है तो सिंगल बॉन्ड, सी एच टू। फिर से जोड़ दोगे आप किसके साथ, एक्राइलोनाइट्राइल के साथ। एक्राइलोनाइट्राइल का फॉर्मूला क्या है, C H two, double bond इसके पास है तो सिंगल बॉन्ड, फिर सी एच और यहाँ सी एन, ठीक है। और ये जो यूनिट है, पूरा पूरा यूनिट, ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में एक दूसरे से जुड़ा हुआ होगा, ठीक है। इस तरह से ये जो हमारा पॉलीमर तैयार हुआ है, इसी पॉलीमर को हम कहते हैं Buna N Rubber, जो तैयार होता है ब्यूटाडाइन और एक्राइलोनाइट्राइल से, ठीक है। चलिए अब इसकी प्रॉपर्टी देख लेते हैं। देखिए जो Buna N Rubber होता है, Buna N Rubber पर केमिकल का कोई असर नहीं होता है, ठीक है। It is not affected by chemicals and it is also not affected by pressure. इसके ऊपर प्रेशर का भी कोई ज़्यादा असर नहीं होता है। इसीलिए तो इसका इस्तेमाल Buna N का अगर आप यूजेस को देखोगे तो Buna N का यूज अगर आप देखोगे तो गैस्केट बनाने में, ठीक है, जो वॉल्व्स वगैरह होती हैं उसकी फिटिंग वगैरह करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, या जो टैंक वगैरह होती हैं तो टैंक की सीलिंग वगैरह करने में भी Buna N Rubber का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ जो कन्वेयर बेल्ट्स होते हैं, ठीक है, ये काफ़ी इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, तो जो कन्वेयर बेल्ट्स वगैरह जो होते हैं तो कन्वेयर बेल्ट्स वगैरह बनाने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ख़ास तौर से जो इसका यूज़ है वो यही है कि जो सीलिंग होती है, मतलब जो सील करने के लिए जो इस, आ, आ, केम, आ, जो केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है, जो रबर का इस्तेमाल किया जाता है, आपने देखा होगा, आ, जैसे मिसाल के तौर पर आप देख लें जो कुकर वगैरह होता है ना, तो कुकर, कुकर के अंदर आप एक रिंग का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। वो रिंग क्या करती है, फिटिंग के लिए इस्तेमाल होती है, तो वो रिंग जो है वो जो रबर से तैयार होती है वो Buna N Rubber होती है। इसी तरह से दूसरी जो वॉल्स वगैरह होती हैं, ठीक है, वो वॉल्व वगैरह को भी अगर फिटिंग आपको करना है तो उसके लिए जो रबर का इस्तेमाल किया जाता है वो रबर कौन सा होता है, Buna N Rubber होता है। क्यों? क्योंकि ये जो रबर होता है ना, ये रबर काफ़ी प्रेशर को भी सह सकता है, टेम्परेचर को भी ये बर्दाश्त कर सकता है, और साथ ही साथ इसके ऊपर केमिकल का भी कोई ज़्यादा असर नहीं होता है।